नमस्कार दोस्तों, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। एक बार फिर आपके साथ मौजूद हूं EXIT POLL की श्रृंखला में एक और नई लोकसभा की नौ विधानसभा सीटों के साथ। EXIT POLL की श्रृंखला में अभी तक मैं आपसे फरीदाबाद लोकसभा, गुरुग्राम लोकसभा, रोहतक लोकसभा, इनकी सीटों की बात कर चुका हूं। इस वीडियो में मैं आपके साथ मौजूद हूं haryana की वो विधानसभा सीट जहां से नेत्री मुख्यमंत्री पद की दावेदारी है। वो नेत्री जिन्होंने लोकसभा चुनाव में नौ की नौ विधानसभा सीटों पर कांग्रेस का परचम लहराया था, वो नौ सीटें, विधानसभा की नौ सीटें जिस संसदीय क्षेत्र में कांग्रेस ने जीत ली थी, तो अब विधानसभा चुनाव में वहां का क्या हाल है, इसे लेकर आपके साथ चर्चा में हूं। वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा सिरसा लोकसभा की नौ विधानसभा सीटों को लेकर। मैंने आपको बताया कि सिरसा की कुमारी सैलजा सांसद मुख्यमंत्री बनने के लिए उनका कल भी बयान वायरल हो रहा था और वो कह रही थी कि मुख्यमंत्री बनने का दावा कोई एक या दो बार नहीं होता, वो कंटिन्यू रहता है। कुमारी सैलजा इस चुनाव के अंदर यानी कि विधानसभा चुनाव के अंदर एक बड़ा मुद्दा बनी रही। भारतीय जनता पार्टी ने कुमारी सैलजा को लेकर के चुनाव शुरू होने से लेकर और मतदान के बाद तक इस बात को भुनाने की कोशिश की कि दलित नेत्री, दलित नेत्री, महिला नेत्री, दलित नेत्री, यानी कि नायब सिंह सैनी से लेकर अमित शाह तक और मनोहर लाल से लेकर मोदी तक, सभी ने कुमारी सैलजा को किसी न किसी बहाने से अपने राजनीतिक भाषणों का हिस्सा बनाया। अगर अब मैं आपसे बात करूं कि कुमारी सैलजा का संसदीय क्षेत्र जहां पर 4 जून को यानी कि 4 महीने पहले कांग्रेस ने 9 की 9 सीटों पर फतेह हासिल कर ली थी, विधानसभा चुनाव का क्या हालचाल है। अगर विधानसभा चुनाव की बात करें तो सिरसा संसदीय क्षेत्र की जो 9 विधानसभा सीटें हैं उनमें सबसे पहले जो सिरसा हेडक्वार्टर की सीट है उसकी बात अगर करेंगे तो सिरसा में भारतीय जनता पार्टी के अब की बार कोई कैंडिडेट नहीं थे। सिरसा की प्रमुख बात यह थी कि यहां पर भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट ने सरेंडर कर दिया था चुनाव मैदान से और उसको लेकर के तमाम प्रकार की बातें चली कि इंडियन नेशनल लोकदल, गोपाल कांडा और ये मिले हुए हैं। और सिरसा लोकसभा का दूसरी बात आपसे मैं कहूं अगर, तो राम रहीम यानी कि गुरमीत सिंह को पेरोल पर भेजा गया 20 दिन के लिए और उस पर तमाम राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप हुए। राजनीतिक गलियारों में चर्चा चली। एक वेबसाइट पर मैं पढ़ रहा था कि गुरमीत सिंह ने जो उनकी नाम चर्चा करते हैं उसके अंदर संदेश जारी कर दिया था भारतीय जनता पार्टी के लिए। हालांकि खुले रूप से तो ऐलान नहीं हुआ करता, लेकिन जो गुप्त संदेश जारी होता है वो भाजपा की फेवर करने का था। इस सब का कितना असर रहा सिरसा की लोकसभा पर, सिरसा लोकसभा की 9 सीटों पर, क्योंकि डेरा सच्चा सौदा का सिरसा में अपना वजूद है। अगर मैं असर को माने तो सिरसा विधानसभा सीट जहां से गोकुल सेतिया और गोपाल कांडा ये दोनों प्रमुख कैंडिडेट रहे, और अगर चुनाव की बात मैं आपसे करूं तो कांटे की भिड़ंत के अंदर भी गोकुल सेतिया बढ़त बनाते दिख रहे हैं। कांग्रेस के कैंडिडेट गोपाल कांडा के साथ इंडियन नेशनल लोकदल का समर्थन, गोपाल कांडा के साथ बीएसपी का समर्थन, गोपाल कांडा के साथ भारतीय जनता पार्टी का समर्थन, गोपाल कांडा के साथ तारा बाबा कुटिया का समर्थन, गोपाल कांडा के साथ गुरमीत राम रहीम सच्चा सौदा का समर्थन। लेकिन इस सब के बावजूद कांटे की फाइट और इस कांटे की फाइट के अंदर जो बढ़त है वो गोकुल सेतिया को है। अगर सिरसा जिले की अगली विधानसभा सीट की बात करें तो फिर अगली सीट आएगी, यहां पर प्रमुख सीट है एलनाबाद। एलनाबाद में अभय सिंह चौटाला यहां पर कैंडिडेट हैं इंडियन नेशनल लोकदल बीएसपी और गोपाल कांडा के। गोपाल कांडा का जिक्र सिरसा में करना जरूरी है। और उनके सामने जो कैंडिडेट हैं वो भरत सिंह बेनीवाल हैं, कांग्रेस के कैंडिडेट। भरत सिंह बेनीवाल भी विधायक रह चुके हैं और अभय सिंह चौटाला यहाँ के निवर्तमान विधायक हैं, विपक्ष के बड़े चेहरे। यहाँ पर कांग्रेस और इनेलो के मुकाबले जो बीजेपी ने कैंडिडेट दिया वो अमीरचंद मेहता, कभी चौधरी देवीलाल ओम प्रकाश चौटाला की पाठशाला के विद्यार्थी रहे हैं अमीरचंद मेहता। और यहाँ पर आम आदमी पार्टी ने भी एक पंजाबी कैंडिडेट उतारा। ऐलनाबाद को लेकर के पहले ये कहा जाता था कि सीट ये क्लियर है, भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पर एक तरह से रास्ता खुला किया है अभय सिंह चौटाला के लिए। मीनू बेनीवाल बड़ा नाम यहाँ का रहे हैं, लेकिन उनको टिकट नहीं मिला था और कहा गया कि अभय सिंह चौटाला के लिए बीजेपी ने रास्ता क्लियर कर दिया, लेकिन उस रास्ते को कांग्रेस के भगत सिंह बेनीवाल पूरी शिद्दत के साथ रोकते हुए सामने खड़े दिखाई दिए। और अगर मैं ऐलनाबाद में भी आपसे कह दूं कि अभय सिंह चौटाला और भरत सिंह भगत सिंह बेनीवाल के बीच में जो चुनावी फाइट है वो बहुत कांटे की है और चुनाव में क्या हो सकता है इसे आप कह नहीं सकते। आठ तारीख को तय होगा और ये कांटे का चुनाव, फंसा हुआ चुनाव है जिसके अंदर कांग्रेस को एज है, यहां पर भी भगत सिंह बेनीवाल को। सिरसा लोकसभा की तीसरी विधानसभा सीट की बात करें तो फिर रानिया, रानिया में रंजीत सिंह चौटाला एक बार फिर चुनाव मैदान में है। इंडिपेंडेंट चुनाव जीते थे 2019 में, उन्नीस सौ सत्तासी के बाद चुनाव जीते 2019 का, और अब 2024 के चुनाव में रंजीत सिंह चौटाला इंडिपेंडेंट थे, उनको समर्थन दुष्यंत चौटाला को और उनका समर्थन, उनको जो समर्थन दिया वो समर्थन दिया आज़ाद समाज पार्टी ने। अगर मैं ये कह दूं कि रंजीत सिंह चौटाला के लिए भारतीय जनता पार्टी का भी छुपा हुआ समर्थन था तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उस सब के बावजूद जो रानिया विधानसभा सीट की स्थिति दिखाई पड़ रही है, सर्वमित्र कंबोज यहां पर कैंडिडेट थे कांग्रेस के, और यहां पर अब जो चुनावी फाइट दिखाई दे रही है वो अर्जुन चौटाला और सर्वमित्र कंबोज के बीच दिखाई दे रही है। रंजीत सिंह चौटाला यहां पर पिछड़ते हुए दिखाई पड़ रहे हैं और इस सीट पर इंडियन नेशनल लोकदल के अर्जुन सिंह चौटाला चुनाव जीत सकते हैं।
सिरसा लोकसभा की चौथी विधानसभा की बात करें तो रतिया, लक्ष्मण नापा यहाँ के जो निवर्तमान विधायक रहे हैं, निवर्तमान विधायक लक्ष्मण नापा थे, भारतीय जनता पार्टी से चुनाव जीते थे, भाजपा ने टिकट काट करके इस चुनाव में 2024 के विधानसभा चुनाव में सुनीता दुग्गल को मैदान में उतारा। सुनीता दुग्गल सांसद थी यहाँ से 2019 से 24 तक। उनका टिकट काट करके अशोक तंवर को मिला था। अशोक तंवर चले गए कांग्रेस में और यहाँ पर अब सुनीता दुग्गल जो है चुनावी मुकाबले में रतिया के अंदर फंसी हुई थी जरनैल सिंह के सामने। अगर रतिया विधानसभा की बात आपसे करें तो यहाँ पर कांग्रेस कैंडिडेट चुनाव जीतने की स्थिति में है जरनैल सिंह। पांचवी विधानसभा सीट आएगी कालावाली। कालावाली से शीशपाल केहरवाला यहाँ से कैंडिडेट हैं कांग्रेस के। बीजेपी ने यहाँ पर चुनाव मैदान में कैंडिडेट उतारा, इनेलो ने उतारा और शीशपाल केहरवाला। मैं आपको बताता चलूं कि अशोक तंवर के भारतीय जनता पार्टी छोड़कर कांग्रेस में आने के बाद सिरसा विधानसभा और सिरसा जिले की सभी विधानसभाओं में अशोक तंवर की वजह से कांग्रेस को कुछ ना कुछ फायदा मिला है। और कालावाली विधानसभा सीट को भी आप समझ लें तो कालावाली भी शीशपाल केहरवाला चुनाव जीतने जा रहे हैं। अगली विधानसभा की बात आएगी तो फिर फतेहाबाद। फतेहाबाद से दूडाराम बिश्नोई यहाँ से निवर्तमान विधायक हैं। कांग्रेस ने यहाँ से टिकट दिया बलवान सिंह दौलतपुरिया को और यहाँ पर इंडियन नेशनल लोकदल से सुनैना चौटाला चुनाव मैदान में हुई, लेकिन चुनाव जीतने की तरफ जो बढ़त दिखाई दे रही है वो बलवान सिंह दौलतपुरिया कांग्रेस कैंडिडेट के तौर पर चुनाव में बढ़त बनाए हुए हैं। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर नरवाना। नरवाना विधानसभा सीट पर कांग्रेस ने विद्या का टिकट काट करके सतबीर को टिकट दिया और भारतीय जनता पार्टी से यहां पर कैंडिडेट हुए कृष्ण बेदी। कृष्ण बेदी जो कभी शाहबाद के विधायक थे 2014 से 19 19 का चुनाव हार गए थे और अब वो नरवाना में आ गए थे। लेकिन ये सीट इंडियन नेशनल लोकदल के पक्ष में जाती दिख रही है, यानी कि सिरसा लोकसभा की दूसरी विधानसभा सीट जो स्पष्ट रूप से इनेलो खाते में जा सकती है वो है नरवाना। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर डबवाली। डबवाली विधानसभा सीट पर चाचा भतीजा आमने सामने रहे, चाचा आदित्य चौटाला और भतीजे दिग्विजय चौटाला। आदित्य चौटाला भारतीय जनता पार्टी में थे, बीजेपी छोड़ करके वो आए थे इनेलो में और इनेलो ने अपना कैंडिडेट बनाया। बीजेपी ने यहां पर जिनको टिकट दिया वो है सरदार बलदेव सिंह और अमित सिहाग यहां पर कैंडिडेट कांग्रेस के हुए और दिग्विजय चौटाला यहां पर जेजेपी से प्रत्याशी रहे। अगर डबवाली का मैं आपको बता दूं तो फिर आदित्य देवीलाल और अमित सिहाग के बीच चुनावी मुकाबला है और अमित सिहाग इस चुनाव को जीतते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। और अगर अंतिम विधानसभा सीट की बात करें, सिरसा लोकसभा की अंतिम विधानसभा सीट, तो फिर वो है टोहाना। टोहाना विधानसभा सीट से परमवीर सिंह यहां पर कांग्रेस के कैंडिडेट हैं और भारतीय जनता पार्टी ने जिनको अपना कैंडिडेट बनाया वो यहां के निवर्तमान विधायक देवेंद्र बबली, पहले जेजेपी के विधायक थे, उससे पहले आज़ाद और कांग्रेस में रहे और देवेंद्र बबली कांग्रेस की टिकट चाह रहे थे, लेकिन अंत में वो आप फंसे भाजपा के साथ और भाजपा ने टिकट उनको दे दिया।
देवेंद्र बबली के लिए कहा जा रहा है कि एंटी इनकम्बेंसी उनकी थी और दूसरी तरफ भाजपा वाली एंटी इनकम्बेंसी, इन सबको देखते हुए जो परमवीर सिंह की स्थिति है वो बहुत शराफत वाली और ईमानदारी वाली बताई जाती है। और परमवीर सिंह टोहाना के अंदर बतौर कांग्रेस कैंडिडेट चुनाव जीतने की तरफ हैं। सिरसा लोकसभा की ये नौ विधानसभा सीटें जिन पर कि कांग्रेस ने नौ की नौ सीटें जीत ली थी, लेकिन इस चुनाव में विधानसभा के अंदर यहाँ पर दो सीटों पर कांटे की भिड़ंत है, सिरसा और एलनाबाद। हालांकि इन दोनों सीटों पर एलनाबाद में अभय सिंह चौटाला को एज है और सिरसा के अंदर गोकुल सेतिया को। अगर जो दो विधानसभा सीटें ऐसी हैं जिन पर इंडियन नेशनल लोकदल जीतने की स्थिति में है, वो है रानिया अर्जुन सिंह चौटाला और नरवाना विद्या। बाकी बची हुई जो पांच विधानसभा सीटें हैं, टोहाना में कांग्रेस जीत की तरफ है, डबवाली में कांग्रेस जीत की तरफ है, रतिया में कांग्रेस जीत की तरफ है, जरनैल सिंह चुनाव जीत सकते हैं, कालांवाली में केहर सिंह शीशपाल केहरवाला जीत की तरफ है और फतेहाबाद के अंदर बलवान सिंह दौलतपुरिया जीत की तरफ है। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।